तो अब हम पढ़ेंगे किसके बारे में? सेक्युलर लिटरेचर। अब ये क्या होता है हम पढ़ेंगे। सेक्युलर लिटरेचर कंटेन्स मैन्यूस्क्रिप्ट्स। इसके अंदर क्या होते हैं? मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती है, लेकिन रिलीजन्स के बारे में नहीं होता है, या किसी के इंसान के बारे में रहता है, या तो फिर किसी की हिस्ट्री बताता है, जैसे बायोग्राफीज। बायोग्राफीज क्या होता है? किसी भी चीज़ के बारे में लिखित जो लिखा हुआ रहता है वो, प्लेस, स्टोरीज, ट्रैवल अकाउंट्स, तो उसमें क्या आता है? सेक्युलर लिटरेचर होता है। The memories of travel such as Fa Hien and Hiuen Tsang who visit India along long ago. मतलब ये जो दो इंसान थे फा हिन और ह्यूएन तेनसेंग, वो कहाँ आए थे? इंडिया आए थे विजिट करने के लिए, और gave detail account of the experience, और उन्होंने अपने बारे में एक्सपीरियंस बताया कि उनको कैसा लगा, क्या लगा, उन्होंने उन सब के बारे में बताया। There were others जैसे Kalhana who wrote chronicles to give a detail amount of their kingdom. Kalhana जो थे उन्होंने हिस्ट्री बताई किसके बारे में? अपने राज्य के बारे में बताई। The Rajatarangini is a classical example which tells about the Kashmir tell twelfth century. तो राजा तारंगिनी था, उसने इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जिसने कश्मीर के बारे में बताया ट्वेल्थ सेंचुरी में। अब हम पढ़ेंगे division of time. Division of time में क्या पढ़ेंगे? While history studying history that events are classified under two period. जब हम हिस्ट्री पढ़ेंगे तो इन लोगों ने क्या करा है, हिस्ट्री को दो भागों में बांटा है। Before the birth of Christ, birth of Christ मतलब जब जीसस का जन्म हुआ था उससे पहले, और जीसस के जन्म के बाद। The period before the Jesus birth is known as BC. जिसमें जीसस का जन्म हुआ था उसके पहले वाले पीरियड मतलब समय को क्या बोलते थे? बिफोर क्राइस्ट। और वो जो कि अब पॉपुलर क्राइस्ट हो गया है, बी सी ई से पॉपुलर हो गया। इसका फुल फॉर्म क्या है? Before common era. That's in B C are counted backwards. इनको पीछे पहले के ज़माने में काउंटेड किया गया था, जैसे हंड्रेड बी सी सौ साल पुराना, या फाइव हंड्रेड बी सी डेढ़ सौ साल पुराना। और putting it simply hundred years before the birth of Christ and one fifty years before the, अगर हम इसको नॉर्मल लैंग्वेज में बोलेंगे तो सौ साल पुराना और डेढ़ सौ साल पुराना। The year the year the year of Christ birth is taken is one eighty one eighty जब जिस टाइम क्राइस्ट का जन्म हुआ था तो उसको हम क्या बोलते हैं? One AD any anno Domini. Now also known as common era, जिसको आज के ज़माने में सी ई मतलब कॉमन ईरा के नाम से जानते हैं। We live in the AD हम किसमें रहते हैं? एडी में जीते हैं या तो फिर कॉमन ईरा में जीते हैं। अब हम पढ़ेंगे geographical framework. It is believed that India, which is known as Bharat, many years ago got its present name of because of Greek who came from here for the uh, trade. तो जो हम जानते हैं कि हमारे जो इंडिया है इसको हम भारत के नाम से जानते हैं। बहुत बहुत साल पहले ये ग्रीक वर्ड से बना था जो यहाँ पर आए थे ट्रेड के लिए। They pronounce the river Sindhu as a Indus. River Sindhu थी, उन लोगों ने उसको इंदस के नाम से बोला गया और उसके बाद उसका नाम इंडो बन गया। द इसीलिए जो इंडिया के जो पीपल्स है उसको इंडियंस के नाम से जाना जाता है। Geography has a played important role in shaping our country. Geography जो हमारी है उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट महत्व है हमारी कंट्री को शेप देने, मतलब आउटलाइंस देने में, हमारे पास्ट को, प्रेजेंट को और फ्यूचर को। The topographical difference between regions and are so great the weather in the plains is very different from that in different place. जो हमारे यहाँ मौसम होता है वो अलग होता है। अगर हम यहाँ रह रहे हैं एमपी में तो यहाँ पे मौसम अलग है और अगर हम इसके आगे जाएंगे गुजरात वगैरह जाएंगे तो वहाँ पे मौसम अलग रहेगा। मतलब हर जगह की जो ज्योग्राफी कंडीशन होती है वो क्या होती है, अलग अलग होती है। That India along with the neighbouring countries, तो जो इंडिया के कुछ नाइबरिंग कंट्रीज़ भी हैं, कौन कौन से हैं? पाकिस्तान, म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और Nepal is refer to as a subcontinent, जिसको हम क्या बोलते हैं, सब कॉन्टिनेंट बोलते हैं। Himalayas in the north of the country stand as a guard. जो हिमालय आपने देखा होगा, हिमालय का माउंटेन का नाम आपने सुना होगा, वो ऐसा माउंटेन है जो कहाँ पर है, नॉर्थ में है। और वो क्या करता है, हमारे लिए एक गार्ड, मतलब कि हमारी प्रोटेक्शन, हमारे को बचाव करता है। किससे बचाव करता है? जो सारेबिन जगह है वहाँ से जो हवाएं चलती है, जोर शोर वाली हवाएं चलती है, उससे हमको प्रोटेक्ट करता है। The passes in the mountain act as a route for the trade, travel and even build. और जो माउंटेन के आसपास का जो एरिया है वो लोग क्या करते हैं, वहाँ पर वहाँ से रास्ता बनाया गया है ट्रेड मतलब व्यापार का, ट्रैवल और इवन बैटल वैटल लड़ाई झगड़ों के लिए भी वहीं से लाइन का रास्ता दिया गया है। The long coast line Bay of Bengal in the east, जो हमारी लंबी कोस्ट लाइन है वो कहाँ पर है, बे ऑफ बंगाल, वो क्या है, ईस्ट में है। और अरेबियन सी हमारा कहाँ है, वेस्ट में है। इंडियन ओशन इससे हमारा कहाँ पर है, साउथ में है। जो कि क्या करते हैं ये लोग, क्या करते हैं, हमारे ट्रेड रिलेशन मतलब व्यापार के रिलेशन बनाते हैं, किससे, दूसरी कंट्री से व्यापार के रिलेशन बनाते हैं। Our country is fed by many rivers, हमारी कंट्री में बहुत सारी नदियाँ भी हैं, जैसे the Ganga, the Narmada, the Yamuna and many more. Ganga, Narmada, Yamuna ये हमारी नदियों के नाम हैं और भी बहुत सारी नदियाँ हैं।
Making our land a very habitable one जिन्होंने हमारी जो धरती उसको बहुत सुंदर बना दिया है। The river valleys formed around the rivers were the areas where people settle first और जो रिवर के आसपास है, जो नदियों के आसपास है, वहाँ पे लोग रहते हैं। क्योंकि वहाँ की जो ज़मीन रहती है, वहाँ पर खेती बाड़ी अच्छी होती है, वहाँ ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होता है, क्योंकि वहाँ नदी रहती है तो इजीली ट्रांसपोर्टेशन भी हो जाता है। This favourable geographical condition help in building up not only good population but cultural evidence as well. ये जो हमारे जो रिवर्स है, ऐसे जो कंडीशंस है, हमारी पॉपुलेशन को अच्छा बनाती है और हमारे कल्चर को भी अच्छा बनाती हैं। As we go ahead we discover how geography help shape our the अगर हम नीचे देखें तो हमारे ये देखिए कैसे हमारे जो इन्होंने पूरा शेप दे रखा है ज्योग्राफी ने हिस्ट्री को। ये देखिए मैप दे रखा है जिसमें ज्योग्राफिकल यहाँ पे आपकी बे ऑफ बंगाल है, यहाँ पर अरेबियन सी है, आपको यहाँ नेबरिंग कंट्री दिख रही है श्रीलंका, और जो हमारा हिमालय है वो कहाँ पर होता है, इधर नॉर्थर्न साइड में हमारा हिमालय होता है, जो कि यहाँ से जो हवा आती है उसको वो क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों स्टूडेंट हमारा चैप्टर यहीं फिनिश हुआ। इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा, किस किस के बारे में पढ़ा, हिस्टोरिकन के बारे में पढ़ा, आर्कियोलॉजिकल के बारे में पढ़ा, आर्कियोलॉजिस्ट के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने इसमें मोनोस्क्रिप्ट्स पढ़े, मेमोरियल पढ़े, ज्योग्राफिकल कंडीशन पढ़ी। होप आपको इस वीडियो से ये चैप्टर समझ में आ गया होगा अच्छे से। Thank you.